Bihar में नीतीश सरकार पिछले बीस वर्षों से सत्ता में है। आप नीतीश कुमार को विकास के बड़े बड़े दावे करते सुनते होंगे। आज बजट आया, नीतीश कुमार इस बजट को लेकर खुश भी नजर आए, लेकिन विपक्षी दलों ने इस बजट को बिहार के लिए एक झुनझुना बताया। जब पत्रकारों ने नीतीश कुमार से इस बजट को लेकर उनकी प्रतिक्रिया पूछी तो उनका जवाब था, शुरू से ही हमने बिहार के लिए क्या नहीं किया है, आप खुद सुनिए।
विशेष राज्य का दर्जा दीजिए या विशेष अधिकार के लिए मदद दीजिए, यहाँ के लिए जो जरूरत है बिहार के लिए, क्योंकि बिहार को भी आगे बढ़ना है। तो बहुत कुछ किया है, आप जानते ही कैसे बुरा हाल था पहले का। जब हम लोग पाँच से शुरू किए हैं नवंबर पाँच में, तो जो इतना काम करते हुए अब जहाँ देखिए ना कितना जगह पर जाने का रास्ता बना है, कितना ज़्यादा स्कूल बना है, कितना एक एक नए नए चीज़ों का निर्माण हुआ है। अब पटना का ही देखिए ना, शाम के बाद कोई बाहर निकलने के लिए जाता था?
सर, आज जो घोषणा हुआ उससे आप खुश हैं ना?
एक एक सुनिए ना, सब कुछ किया गया।
लेकिन मनिहारी के कुमारीपुर का यह मध्य विद्यालय मुख्यमंत्री के इन दावों की पोल खोल रहा है। नीतीश कुमार के बीस वर्षों के शासनकाल के बाद भी यह स्कूली बच्चे खुले आसमान में पेड़ के नीचे पढ़ने को मजबूर है। अब इस स्कूल के प्रभारी प्रधानाध्यापक राम बालक रजक की बात कर लेते हैं। उनकी दबंगई भी बिल्कुल अलग तरह की है। जब इनसे बच्चों को पेड़ के नीचे पढ़ाने का कारण पूछा गया तो जनाब जवाब देते हैं कि स्कूल की किसी भी समस्या को मीडिया में नहीं चला सकते। अब आप ही बताइए, जब मीडिया स्कूल की और बच्चों की समस्या नहीं चलाएगा तो क्या हेडमास्टर साहब के घर की समस्या चलाएगा?
पूरा अति करवा दीजिएगा, जाइए।
देना चाहते हैं? आप कितना पैसा देना चाहते हैं?
आप यही कर रहे हैं ना, हम डिपार्ट को लिखेंगे इस चीज को।
जी जी
जबरदस्ती आप लोग जो है यहाँ पर फोटो खींचे हैं और हम लोग का आदेश है कार्यालय का जो किसी को फोटो खींचने नहीं देना है।
जी जी जी
आप लोग जबरदस्ती कर रहे हैं।
हेडमास्टर साहब भी बड़ी अजीब बातें करते हैं। जब पत्रकारों ने हेडमास्टर साहब से ज्यादा सवाल किया तब हेडमास्टर साहब ने आप देखा ना ताव पत्रकारों पर पैसे मांगने के आरोप लगाने शुरू कर दिए।
जाइए ना, आप बोल रहे हैं क्या पूछना चाह रहे हैं?
जी जी क्या आप फोटो लेने के लिए आपको मना किए?
पैसा लेना चाहते हैं? पाँच हजार चाहिए, बीस हजार, कितना चाहिए?
आप फोटो लेने को मना किए? आप फोटो लेने को मना किए थे? जी।
कितना पैसा का डिमांड है आपका?
आप कितना पैसा देना चाहते हैं?
आपका कितना डिमांड है?
आप कितना पैसा देना चाहते हैं?
एक पैसा नहीं देंगे, जाइए जाइए, हो गया ना।
आप कितना पैसा देना चाहते हैं?
ठीक है, जैसे हेडमास्टर साहब आपकी मर्जी। इधर जब इसी समस्या के बारे में केबीसी के मनिहारी संवाददाता मिट्ठू ने प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी अरविंद कुमार सिन्हा से पूछा तो उनका स्पष्ट जवाब था, विद्यालय का भवन पूरी तरह जर्जर है, इसलिए मजबूरी में सुरक्षा के मद्देनजर बच्चों को पेड़ के नीचे पढ़ाना पड़ रहा है। अब सवाल तो बिहार सरकार के दावों पर है। बात एयरपोर्ट और मेट्रो ट्रेन की होती है, लेकिन यहाँ तो बच्चों के पढ़ने के लिए स्कूल भवन तक का ठिकाना नहीं है। अब आप किसे विकास कहेंगे, इसका निर्णय खुद कर लीजिए।
एक तो रूम का कमी है मध्य विद्यालय में, उसमें चार ही रूम है और क्लास जो है आठ आठ क्लास तक पढ़ाई होती है।
और विद्यालय शिक्षा विभाग का कमी है कि इतना लिखने के बाद भी अभी तक जो है चार ही रूम बन पाया है। ये कारण भी है जिसके कारण कि नहीं बच्चे को जो है बाहर में पढ़ने से मजबूर होना पड़ता है। और रही बात विद्यालय प्रधानाध्यापक का, तो विद्यालय प्रधानाध्यापक अभी तक जो है दस महीना हो गया उनको लगभग यहाँ विद्यालय में आने से। अभी तक जो है उनका मीटिंग वगैरह जो होता है, हम पदेन सदस्य भी हैं विद्यालय का, लेकिन अभी तक हमको कोई सूचना वूचना विद्यालय के तरफ से नहीं है, ना विद्यालय के तरफ से कभी भी इस तरह का जानकारी मिला है कि आज मीटिंग है या बैठक है। इस तरह का कभी भी सूचना हम लोगों को हमको कम से कम नहीं मिला है।
क्या लगता है ये?
प्रधानाध्यापक अपने मन से मनमानी ढंग से विद्यालय को चलाना चाहते हैं
अच्छा,
और जितना भी मेंबर है कभी भी सुचारू रूप से बैठक नहीं होती है विद्यालय में। घर में जा कर के वही में साइन करवाना, ये जब से प्रधानाध्यापक आया हैं तब से इस तरह का मनमानी उनका चल रहा है।
क्या नाम है प्रधान अध्यापक का?
राम बालक रजक।
तो क्या आप विभाग से क्या मांग करना चाहते हैं?
विभाग से मांग करना चाहते हैं कि इस प्रधानाध्यापक को बदला जाए, दूसरा प्रधानाध्यापक जो विद्यालय को सुचारू रूप से चलाए वैसे प्रधानाध्यापक को लाया जाए या यहाँ बदली कराया जाए।
क्या लगता है ये दबंगगिरी भी दिख?
नहीं, जो रवैया उनका है वो रवैया जो उनका वस्तु स्थिति है वो हम बता रहे हैं।